नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ganesha astrohelp में। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर दिलीप। कैसे हैं आप सभी? I hope, मैं आशा करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज मैं हाजिर हूं आपके सामने लेकर दिसंबर का जो राशिफल है उसका। दिसंबर मतलब साल का आखिरी महीना का जो राशिफल है उसको लेकर हाजिर हूं। इसका यह भी अर्थ है कि अब जल्दी ही नई साल आने वाली है और नई साल एक तरह से बहुत इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि एक नई शुरुआत, एक इंडिकेशन, एक सिंबलिज्म मिलता है कि हमारे जीवन का एक साल चला गया, एक साल निकल गया। तो नई साल वास्तव में नई साल तभी हो पाएगी जब आप पहली जो साल गई है उसको देख पाएंगे, समझ पाएंगे कि उस साल में अगर आपने उतनी सफलता प्राप्त नहीं की तो क्यों नहीं की, क्या गलतियां रहीं और वो अगली साल रिपीट नहीं होनी चाहिए। और अगर आपने सफलता प्राप्त की तो क्यों की, क्या स्ट्रेंथ थी, क्या आपने ऐसा किया जिसकी वजह से, तो जो आपकी स्ट्रेंथ है, जो आपकी शक्तियां हैं उनको और ज़्यादा फोकस करना है और जो आपकी वीकनेस है उनको या तो हटा देना है या उनको कम करने की कोशिश करनी है। पर मेन जो फोकस होना चाहिए वो आपकी स्ट्रेंथ पर होना है, सॉल्यूशन पे होना है। तभी जो नई साल है वो वास्तव में आपके लिए बहुत सारी खुशियाँ, प्रेम, उपलब्धि ये सब लेकर आएगी। इसके साथ साथ हम ज्योतिष का पहलू जरूर देखेंगे। ज्योतिष वेद, पुराण, उपनिषद उसका एक पार्ट है, आई ऑफ वेदाज है, आंखों आंखें की तरह है जो देखता है, पर चलने के लिए कर्म की ज़रूरत होती है। संसार कर्म प्रधान है। तीन तरह के कर्म होते हैं, एक फिजिकल, एक मेंटल, एक वाणी। जो हम वाणी से करते हैं उसको आत्मा का कर्म भी कहा है। फिजिकल जो हम हाथ से करते हैं और जो मेंटली जो हम सोचते हैं। इसके साथ साथ इन तीनों के पीछे जो भावना है वो भी बहुत महत्वपूर्ण है। भावता, भावना भवतारिणी। तो ये तीन तरह का कर्म है, उसके पीछे जो भावना है वो इन सब का बेस है। तो अच्छी भावना से किया गया कोई भी कर्म कहीं ज़्यादा रिजल्ट लेकर आता है। अगर उसमें भावना अच्छी नहीं है तो फिजिकल कर्म बहुत कम रिजल्ट लेकर आएगा। तो आपकी अच्छी भावनाओं का होना, इंटेंशन का, दूसरों के प्रति अच्छी इंटेंशन का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कर्म एक चक्र है। आप उसको करेंगे तो वो आप तक पहुंच ही जाएगा। आप किसी भी डायरेक्शन में जाएं, जो चक्र होता है उसी जगह आ जाता है। तो अगर आप किसी के साथ बुरी इंटेंशन से कुछ भी कहेंगे, कितना भी स्मार्ट से करेंगे, वो आपके पास पहुंच जाएगा। ज़रूरी नहीं कि वो व्यक्ति आपके साथ अच्छा या बुरा करेगा, पर वो अच्छा या बुराई आपके पास पहुंच जाएगी किसी तरह से।
इस बात पे मैं इतना जोर इसलिए दे रहा हूं कि चार्ट अपनी जगह है, ज्योतिष भी अपनी जगह है, पर ज्योतिष का जो विधान है, जो ज्योतिष बना है जिससे, वो कर्म का ही है। कर्म सबसे महान है। भगवान कृष्ण ने तो साफ साफ गीता में कहा है, इसके अलावा भगवान राम ने भी कहा है। भगवान राम के भी ये संवाद है लक्ष्मण जी के साथ, जिसमें वो कहते हैं ये महत्वपूर्ण नहीं है कि किस्मत में क्या लिखा है, डेस्टिनी क्या लेकर आएगी, ये महत्वपूर्ण है कि तुम जो डेस्टिनी लाएगी उसका जवाब कैसे देते हो, तुम्हारा रिएक्शन क्या होता है, क्या वो धर्मपूर्ण होता है, सही होता है या नहीं, सिर्फ यही महत्वपूर्ण है। और तुम्हारे हाथ में सिर्फ ये ही है, वो तो फिर भी तुम्हारे हाथ में नहीं है। तो अब फिलहाल में आज इसी मिनट से क्या अब अपनी सारी रेस्पॉन्सिबिलिटी जो आपका धर्म है अंदर झांक के देखिए, क्या आप वो पूरे फुलफिल कर रहे हैं? अगर दिल से कर रहे हैं तो फिर यकीन मानिए आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों सब कुछ अच्छा होने वाला है, सुनहरा होने वाला है, बहुत खूबसूरत होने वाला है, इस बात में कोई शक नहीं है। और कुछ बुरा होता भी है, क्योंकि अच्छाई और बुराई जीवन का पार्ट है। अब रामचंद्र जी के जीवन को लें, भगवान कृष्ण के जीवन को लें, तो उनके जीवन में कितनी कठिनाइयाँ थी, रामचंद्र जी के तो खासकर बहुत ज़्यादा, पर उसमें भी वो सही रहे, सही रहे, सही रहे, यही उन्होंने हमको आ, सिखाया, इसलिए मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम कहलाए। तो उसको फॉलो करना जरूरी है। उसके साथ अगर आप ज्योतिष लेते हैं तो फिर आप उसका सही अर्थ समझ पाएंगे, अन्यथा आप उसको भाग्य वाला, उपाय करने वाला कुछ और ही समझ लेंगे। पर वास्तव में एक आध्यात्मिक शास्त्र है जो आपको ये बताता है कि संसार कर्म प्रधान है। आप अपने भाग्य के विधाता हैं, आप ही अपना भाग्य बनाते हैं। आपने जो किया है उसके अकॉर्डिंग सिचुएशन कैसी हो सकती है वो आपको ज्योतिष दिखाता है। पर उसके बाद भी आपके हाथ में एक फ्री will रहती है, आपके हाथ में एक चॉइस रहती है। अगर आप चाहें तो अपनी प्रवृत्ति के अकॉर्डिंग जो आप जन्मों से संस्कारों के थ्रू लाए हैं, या फिर आप उससे ऊपर उठकर सही निर्णय ले सकते हैं अपनी आत्मा के झांक कर, क्योंकि आपके अंदर एक आत्मा है जो प्रकृति से ऊपर है और उसको थोड़ा सा टच करने के लिए आपको कभी-कभी ईश्वर की सहायता लेनी होती है, भक्ति की सहायता लेनी होती है, कभी-कभी कर्म योग की आपकी जो आपका मेकअप है माइंड का उसके अकॉर्डिंग, तो ईश्वरीय सहायता उसमें लेते हैं तो उससे फिर आपको सहायता मिलती है। पर फिर भी करना तो आपको ही होता है। खैर, इस साल के आखिरी महीने का जो मासिक फल है मैं उसे लेकर आपके सामने हाजिर हूँ। इस तरह से आपकी कुंडली दिखाई देती है। आ, कुंभ लग्न और कुंभ राशि, लग्न और राशि दोनों से ही देखना चाहिए। राशि बुद्धि और विवेक के आधार पर जो लग्न में जो राशि है, लग्न कुंडली में जो पहली राशि होती है वो राशि वो होती है जो पूर्व में जन्म के समय उदित होती है, वो बुद्धि और विवेक के आधार पर बताती है। चंद्रमा जिस राशि में होते हैं वो ढाई दिन तक जो रहती है वो मन का, एहसास का, दिल के आधार पर, तो दोनों से ही देखते हैं। कभी कभी कोई ज़्यादा डोमिनेट करती है, नॉर्मली लग्न डोमिनेट करती है, पर कभी अगर चंद्रमा का स्वामी स्ट्रांग है या उसमें बहुत ज़्यादा ग्रह हैं तो फिर, या फिर ग्रह अच्छी अवस्था में है तो चंद्र कुंडली ज़्यादा प्रभावी हो जाती है। वैसे दोनों से देखना चाहिए। तो इस तरह से दिखती है आपकी कुंडली। तो देखिए प्रथम भाव में कोई ग्रह नहीं है, द्वितीय भाव में मंगल मीन राशि में बैठे हैं, तृतीय भाव में जो पराक्रम का है कोई ग्रह नहीं है, मंगल जिस भाव में है वो धन का है, वाणी का है। चतुर्थ भाव में राहु है, ये जो राहु चतुर्थ भाव है ये आपके मेंटल पीस का है, मानसिक शांति का है, घर का है, गाड़ी का है, बंगले का है, माता का है, जीवन की एंडिंग्स का है, जल स्रोत का है, आपके इमोशंस का है, आपके मन की पवित्रता का है, आपके बंधु बांधव का है। इसके अलावा बहुत कुछ है, जनता का है, ये सब है। इसमें राहु बैठे हुए हैं। पंचम भाव है जो मेनली बच्चों का है, क्रिएटिविटी का है, पूर्व पुण्य का है, शेयर सट्टे से जो लाभ होता है उसका है, इंटेलिजेंट का है, बुद्धि का है, जिंदगी के मकसद का है। ये छठा भाव है, ये रोग ऋण शत्रु का है, आपकी डेली लाइफ का है, आपकी जो मिस्टेक्स हैं उनका है, और व्रत जो हम रखते हैं किसी चीज़ के लिए, जो दृढ़ संकल्प लेते हैं उसका है, मेहनत करने का है, हिम्मत का है। सप्तम भाव जिसमें कोई ग्रह नहीं है, आपके शादी का है, पत्नी का है, पति का है, प्रेम का है, शारीरिक संबंधों का है, लव अफेयर, इन सब का है। और जो फन का है जो ना, फन, मजे लेना, ह्यूमर, खुशी, उसका पंचम भाव भी है। दूरदृष्टि का भी पंचम भाव है। सप्तम भाव यात्रा का भी है, बिजनेस का भी है, एक तरह से आपके कैरियर को भी दिखाता है, फेम को दिखाता है, स्टार्स जो होते हैं उनको दिखाता है। अष्टम भाव खाली है, उसमें कोई नहीं है। ये आपका रंध्र भाव है, आयु भाव है, ये आपकी उम्र को दिखाता है, आयु को दिखाता है। अकल्ट एस्ट्रोलॉजी, समाधि, समाधि की शुरुआत उसको दिखाता है, सेक्स को दिखाता है, आपका इंटरेस्ट छुपी गुप्त विद्याओं में उसको दिखाता है, डिटेक्टिव जो होते हैं, रिसर्चर होते हैं उनको दिखाता है, पेट्रोल डीजल जमीन के नीचे जो चीज़ें होती हैं उनको दिखाता है, मौत वगैरह जो है उसमें इंटरेस्ट जिसको होता है, मौत के बाद क्या होगा, मृत्यु जिसको, जिस व्यक्ति को, उनका नॉर्मली अष्टम भाव हैवी होता है। ज्योतिषी जो होते हैं, टैरो कार्ड रीडर होते हैं, भूत प्रेत, ये सब से जिनका, जिनको जानने का मन होता है, उनके लोगों में अष्टम भाव नॉर्मली <coughs> इफेक्टिव होता है। ये नवम भाव है जो धर्म का है, गुरु का है, टूर ट्रैवल का है, लॉस का है, नियम का है, प्रकृति के नियम हो या मनुष्य के बनाए हुए नियम हो, धर्म, कर्म कांड, इन सब का भी है नवम भाव, पिता का है।
इसमें आपके शुक्र बैठे हुए हैं जो यहाँ पर 11 तारीख तक रहेंगे। यहाँ पर एक तरह से वो महाभाग्य योग बनाए हुए हैं, भाग्यशाली योग बनाए हैं, लक्ष्मी योग बनाए हुए हैं, पैसा आने का योग बनाकर बैठे हुए हैं। अगर हम दसम भाव में आए तो वहाँ पर सूर्य और बुध करीब 15 तारीख तक रहेंगे। सूर्य यहाँ 15 तारीख तक हैं, बुध यहाँ पर 17 तारीख तक हैं, केतु तो यहाँ रहने ही वाले हैं। ये ख्याति का है, पद पोस्ट पोजीशन का है। नॉर्मली जब सूर्य दसम भाव में होते हैं तो आपको उच्च पद प्राप्ति कराते हैं, पोजीशन आपकी बढ़ सकती है, बिजनेस आपका फैल सकता है, इस तरह को दिखाता है। बुध भी यहाँ पर आपके अच्छे हैं, कुल दीपक योग बनाकर बैठे हैं और यहाँ पर सूर्य आपके पत्नी के लिए भी अच्छा है। इसके साथ साथ केतु हैं, डिटेल में हम बात करेंगे। एकादश भाव जो है, जो कि आपके ज्ञान का है, ज्ञान से भी ज़्यादा आपके गुरु की शिक्षाओं का भी है, पिता के भाव भाई का भी है। ये लोग कम जानते हैं, नॉर्मली इसको बड़े भाई से जोड़ते हैं, फ्रेंड सर्कल से जोड़ते हैं, आपकी इच्छा पूर्ति से, अवार्ड्स वगैरह इससे जानते हैं। अब ये बारहवां भाव है, ये व्यय का भाव है, खर्च का भाव है, जहाँ पर अपनी एनर्जीज आप खर्च करते हैं उसका है। इंटरनेशनल बिजनेस का है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का है, मल्टीनेशनल कंपनियों का है, समाधि का है, जो सर्व विकल्प समाधि महासमाधि होती है उसका है, मोक्ष का है। और इसके साथ साथ ये भाव बैड प्लेजर का है, कुछ क्राइम्स का भी हो सकता है, छुपी हुई जो आपके अंदर गुण है उनका है, सबकॉन्शियस माइंड का है, पोइट्री, फैंटेसी, इस तरह की जहाँ पर आपको इमेजिनेशन की ज़रूरत होती है तो वो इस भाव से होती है। अच्छा भाव, अगर आपका ये भाव स्ट्रांग है तो आप अच्छे राइटर हो सकते हैं, अच्छे पोइट हो सकते हैं, अच्छी कोई चीज़ ऐसी बना सकते हैं जो इमेजिन करना बहुत आसान नहीं है आम लोगों के लिए। हटके जो सोच आती है वो उससे आती है, तो उसके कई अच्छी चीज़ें भी हैं। तो इस तरह से आपके ग्रह हैं। अब जल्दी जल्दी इनको देखते हैं कि कौन कौन सी दृष्टि पड़ रही है, क्या क्या उसका रिजल्ट हो सकता है, क्योंकि टाइम, बहुत लोग बोलते हैं कि भाई बहुत बड़ा है और मैं तो बहुत फास्ट बताने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि एक एक चीज़ अगर ध्यान से समझेंगे तो वक्त तो लगता है। इसी तरह से आप अगर कुछ हासिल करना चाहते हैं तो मेहनत तो लगती है, वक्त तो लगता है, उसके बाद ग्रह आपकी सहायता करते हैं, और वो भी एक समय से। जैसे आप मूर्तिकार है ना, जब मूर्ति बनाता है तो कब कितनी चोट मारनी है तभी मूर्ति बनती है। अगर जब नहीं मारनी है तब चोट मारोगे, जहाँ मारनी है वहाँ नहीं मारोगे तो मूर्ति बिखर जाएगी, टूट जाएगी। तो आप अपनी एनर्जीज का कहाँ यूज करते हैं, कितना यूज करते हैं, सही रास्ते से यूज। एक चित्र, जीवन भी एक मूर्ति की तरह ही है, तो सिर्फ मेहनत करने से उसको समझाया नहीं जा सकता। पर मेहनत का मतलब यहाँ सब तरह की मेहनत है, अपने आप को अपग्रेड करना, इंफॉर्मेशन निकालना, अपने बुरे वक्त में व्यक्ति किस तरह से अपने आप को रखता है, कैसे वो अपने बिहेव करता है, बहुत सारी चीज़ें आती हैं। और मेनली बुरा वक्त डिसाइड करता है व्यक्ति ऊपर कितना जाएगा, क्योंकि जब अच्छा वक्त होता है तो सभी अपने आप को मेंटेन कर लेते हैं। बुरे वक्त में मेंटेन करना मुश्किल होता है। यही वो वक्त होता है जब आपको स्ट्रांग रहना होता है, टिके रहना होता है, पॉजिटिव रहना होता है और मुसीबतों के बावजूद आपको और ज़्यादा स्ट्रांग होकर और ज़्यादा पॉजिटिव होकर निकलना होता है, ना कि नेगेटिविटी की तरफ मुड़ जाएं, क्योंकि अगर ऐसा करते हैं तो फिर दिक्कत हो जाएगी। तो अब हम शुरुआत करते हैं आपके लग्न के स्वामी से, जो कि बारहवें भाव में साढ़े साती की शुरुआत कर चुके हैं। खर्चा बढ़ेगा, खर्चा बढ़ेगा, काफ़ी चीज़ों पे खर्चा होगा और कोई यात्रा हो सकती है, विदेश जाने के बहुत ज़्यादा योग बने हुए हैं। इसके साथ साथ आ, आपको इंपोर्ट एक्सपोर्ट से, मल्टीनेशनल कंपनी से लाभ हो सकता है। अगर आप बाहर हैं, विदेश में हैं, तो फिर आपके लिए थोड़ा सा ज़्यादा अच्छी बात है। इस स्वास्थ्य का थोड़ा ध्यान रखें, स्वास्थ्य का थोड़ा ध्यान रखें। यहाँ पर कोई भी काम शुरुआत करते हैं तो उसे एंडिंग तक ले जाएं। आपके खिलाफ कुछ आपके ही लोग, छिपे लोग, कुछ छिपी साजिश होने की यहाँ पे संभावना रहती है। आ, पर गुरु की जो ब्लेसिंग है वो उसके साथ है, तो खर्चा जो होगा अच्छी चीज़ों पर होगा। जो आपके खर्चे आएंगे वो आगे चल के आपके काम आने वाले हैं, उनसे कुछ ना कुछ आगे चल के सिद्ध भी होगा। यहाँ पर ये भी बात निकल कर आती है। शनि यहाँ पर ट्वेल्थ हाउस के स्वामी भी हैं, तो आपका मन समाधि की तरफ, योगा की तरफ, मेडिटेशन की तरफ जा सकता है, एडिक्शन की तरफ भी जा सकता है, सेक्स की तरफ भी जा सकता है और छुपी चीज़ों को जानने में भी आपका इंटरेस्ट हो सकता है, भक्ति में भी जा सकता है। आपकी इमेजिनेशन बहुत ज़बरदस्त काम करेगी, आपकी इंट्यूशन बहुत अच्छी तरह से काम करने वाली है। शनि और गुरु की संयुक्त दृष्टि छठे भाव पर है, तो आपके शत्रुओं का विनाश होगा। आपका स्वास्थ्य थोड़ा बहुत कमज़ोर हो तो वो ठीक है, पर आपकी कुछ पुरानी बीमारियां ठीक होने वाली हैं, पुराने चलने वाले जो मुकदमे हैं उसमें आपको जीत हासिल होगी। और एक तरह से साढ़े साती होने के बावजूद अच्छा समय है अगर आप कोई बहुत बड़ा नया निर्णय नहीं लेते हैं तो। कोई बहुत बड़ा नया निर्णय आप कुंडली दिखाने के बाद या फिर एकदम कंफर्म होकर कोई बात पूरी तरह से आपको एंड तक क्लियर है तभी लें, भाग्य भरोसे ना लें। शनि की तीसरी दृष्टि आपके द्वितीय भाव पर पड़ रही है। वाणी को कंट्रोल रखें, वाणी थोड़ी गर्म हो सकती है, रुष्ट हो सकती है। आपके परिवार में वाणी की वजह से कुछ आपस में मतभेद यहाँ पर आ सकता है, बहुत संभावना है। उसमें आपकी भी गलती हो सकती है और आपके पार्टनर की भी हो सकती है, या फिर दोनों की एक साथ हो सकती है। तो याद रखिएगा कि रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़े चटकाए, जोड़े ते फिर ना जुड़े जुड़े गांठ पड़ जाए। समय और रिश्ते पैसे से, धन से कहीं ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि समय तो वापस लाया ही नहीं जा सकता, कितना भी आप पैसा खर्च कर दें। और रिश्ते भी अगर एक बार टूट जाएं तो वो बात नहीं आती, कितना भी फिर कोशिश करें वो बात नहीं आ पाती है। तो इस बात को ध्यान रखें। जिन लोगों ने ज़िंदगी में रिश्ते कमाए हैं, दो चार भी अच्छे, उन लोगों का आखिरी टाइम बहुत ज़्यादा सुखद होता है नॉर्मली। हालांकि ये किस्मत में भी होता है, कुछ हमारे हाथ में भी होता है, तो दोनों ही चीज़ें हैं। तो शनि की जो धन वाले भाव में दृष्टि है तो पैसा आएगा, पर उसको खर्च करना थोड़ा सा, उसको इकट्ठा करना थोड़ा सा मुश्किल होगा, उसको इन्वेस्ट करना थोड़ा ज़्यादा बेटर रहेगा यहाँ से। ऐसे में आप कंस्ट्रक्शन के बिजनेस में हैं, ज़मीन वगैरह के बिजनेस में हैं, ऐसा कुछ है तो उसमें थोड़ा बहुत कंस्ट्रक्शन, खास करके शनि के बिजनेस में अगर आप हैं तो उसमें थोड़ा लॉस हो सकता है, इस इस चीज़ का ध्यान रखें। अपने बच्चों का ध्यान रखें, गुरु जो हैं बच्चों के कारक हैं, और एजुकेशन है, आप अगर आप स्टूडेंट हैं, पढ़ाई वगैरह कर रहे हैं तो उसमें उसके लिए आप पढ़ने कहीं बाहर जा सकते हैं, इस तरह की उम्मीदें हैं। एग्ज़ाम वगैरह के लिए मेहनत आपको अच्छे तरह से करते रहना होगा। शनि की जो अब जो लास्ट दृष्टि है, इस दृष्टि की भी हमने बात की। दसवीं दृष्टि की अगर हम बात करें तो ये सातवीं थी, आठवीं, नौवीं, दसवीं, सप्तम भाव पर पड़ रही, नवम भाव पर पड़ रही है जहाँ पर शुक्र हैं। शुक्र पर शनि की दृष्टि आपके <coughs> लग्नेश की दृष्टि आपके भाग्येश पर पड़ रही है, तो भाग्य आपका साथ देगा पत्नी की वजह से और फीमेल्स की वजह से, औरतों की वजह से आपको लक में कुछ फायदा हो सकता है, इस बात का ध्यान रखें। और यात्रा की संभावना है, पिता के साथ, गुरुओं के साथ संबंधों में सुधार आएगा, इस चीज़ की भी यहाँ पर बहुत संभावना है। आ, इसके बाद हम अगर गुरु की दृष्टियां देखें तो गुरु की दृष्टि एक दो तीन चार पाँच चतुर्थ भाव पर है, छठे भाव पर है और अष्टम भाव पर है। चतुर्थ भाव पर जो गुरु की दृष्टि है वो घर, गाड़ी, बंगला खरीदने के योग जरूर बनाती है, पर किसी भी काम करते वक्त डॉक्यूमेंट चेक कर लें, जमीन की जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो सब चेक कर रहे हैं, उसमें कुछ इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं जो कि छुपी हुई हैं, जो बाद में आपको परेशान करें, इस बात का ध्यान रखें। गुरु आपके धन भाव के स्वामी हैं और एकादश भाव के स्वामी हैं और बारहवें भाव में जा रहे हैं और, और रियल एस्टेट के भाव को देख रहे हैं, तो उसमें नुकसान भी हो सकता है अगर आपने लापरवाही की तो। हालांकि ग्यारह तारीख तक चतुर्थ भाव का जो स्वामी है वो नवम भाव में अपनी ही राशि में बैठा है, तो लाभ के चांसेस हैं अगर आप इन सब बातों का ख्याल करेंगे तब। गुरु की जो सीधी दृष्टि है उसकी हम बात कर चुके हैं। नौवीं जो दृष्टि है जो अष्टम भाव पर आ रही है वो फिर से अचानक से लाभ को दिखा सकती है, पैतृक संपत्ति मिलने को दिखाती है। कुछ ऐसी चीजें हैं जहां से आपने उम्मीद नहीं की है उनसे भी लाभ हो सकता है। ट्रांसफॉर्मेशन इन द मनी, मतलब पैसे के मामले में उतार चढ़ाव रहेंगे, कहीं से आएगा तो कहीं से जाएगा, कुछ इस तरह का संभावना यहाँ पर रहेगी।
हॉलीडेज का मूड बन सकता है, खर्चा वगैरह हॉलीडेज वगैरह पर काफ़ी खर्चे हो सकते हैं। तो हमने गुरु और शनि की बात की, अब मंगल पर आते हैं। मंगल आपके ख्याति के दसम भाव जो है वो ख्याति का, ख्याति के कारक हैं, आपकी पोस्ट पोजीशन को दिखाते हैं, आपके वर्क जो प्लेस है उस पर कैसी पोजीशन रहेगी, वहाँ पर कैसा एटमॉस्फेयर रहेगा, उसको भी मंगल दिखाते हैं। इसके साथ साथ आपके छोटे भाई, पराक्रम आपका, आपकी वाणी आप और स्पोर्ट्स, सेल्स, मार्केटिंग, इन सब के तीसरे भाव के कारक हैं। तो अगर आप सेल्स में है, मार्केटिंग में है, स्पोर्ट्स में है, मीडिया में है, आपका कुछ इस तरह का काम है जो मंगल से रिलेटेड है, तो उससे आपको पैसा मिलेगा। आपका पराक्रम पैसे के लिए होगा, धन के लिए होगा। आप इस समय में चाहेंगे कि आप धन कमाएं, पैसा कमाएं, आपकी ख्याति भी बढ़ेगी अगर आप पैसा कमाते हैं, अगर आप धन कमाने की ओर जाते हैं, क्योंकि ख्याति का मालिक कहाँ जा रहा है? धन के भाव में जा रहा है, वाणी के भाव में जा रहा है। वाणी बहुत इंपॉर्टेंट होगी आपका इस धन कमाने में, इस पैसा कमाने में। और इस वजह से वाणी बड़ा सोच समझ के बोलनी है, अच्छी बोलनी है, बहुत ज़रूरी है सफलता के लिए। इसके बाद अगर हम गुरु मंगल की दूसरा दूसरी दृष्टियां वगैरह देखने से पहले जिस भाव के मालिक मंगल हैं वो देखें तो दसम भाव में सूर्य बुध आए हुए हैं, वो भी अच्छा है। आपके आ, आपको लोग ज़्यादा जानेंगे, तरक्की आपकी हो सकती है, इस तरह की यहाँ पर बहुत संभावनाएं हैं। और भाग्यवश आपके पुत्र पुत्री के भाग्य से, आपकी क्रिएटिविटी से, आपके पूर्व पुण्यों से आपको कोई ऐसी घटना हो सकती है जिसके थ्रू आपको समाज में शोहरत मिले, कोई नाम हो। अब ये सब चीज़ें डिपेंड करती हैं, पहले तो आपकी सूर्य बुध की महादशा हो, इसके साथ साथ आपकी कुंडली में जो आपका पंचमेश है उसकी स्थिति अच्छी हो, सूर्य की स्थिति अच्छी हो, तभी ये बातें हो पाएंगी। ठीक इसी तरह से शनि से रिलेटेड बातें थोड़ी ज़्यादा जब होंगी जब शनि की अंतर्दशा हो, महादशा हो। गुरु से रिलेटेड बातें थोड़ी ज़्यादा जब होंगी जब गुरु की दशा हो, महादशा हो। पर इसका ये कतई मतलब नहीं है कि वो बातें होंगी ही नहीं, पर वो डिपेंड करता है आपकी कुंडली में दम कितना है। अगर कुंडली में दम है तो हर दिन हर ग्रह का होरा होता है। सबसे मेन बात तो ये कि कुंडली में दम कितना है और उसके बाद दशा महादशा किसकी है, फिर उसका भी मैटर करता है। इसके साथ साथ हम मंगल की अगर दृष्टियां देखें तो एक दो तीन चार पंचम भाव पर मंगल की दृष्टि है। बच्चों के साथ थोड़ा सा संभल के रहें, प्यार से रहें, उनको डांटे नहीं, उनको समझदारी से समझाएं। आपकी आपके अंदर एनर्जी काफ़ी रहेगी, लॉजिकल आपका माइंड रहेगा, पर कुछ तर्क विकत्र की थोड़ी सी आपकी संभावना है, तो इस बात को ध्यान रखें, रिश्तों में इस बात का ध्यान रखें। अष्टम पर मंगल की दृष्टि है, ड्राइविंग करते वक्त ड्राइविंग करते वक्त खासा ख्याल रखें अपने आप का, एक्सीडेंट वगैरह होने का चांसेस बनता है, ज़रूरी नहीं है अगर आपकी मंगल की दशा अंतर्दशा है, अगर आपकी कुंडली में भी इस तरह के योग हैं।
इसके साथ साथ आपका ध्यान अकल्ट, एस्ट्रोलॉजी, मेडिटेशन इस तरफ जा सकता है। आपका ध्यान थोड़ा एडिक्शन की तरफ, सेक्स की तरफ, ऐसी चीज़ों की जो छुपी हुई है उसकी तरफ भी जा सकता है, क्योंकि ये अष्टम भाव इसी चीज़ का है, ट्रांसफॉर्मेशन का है। अगर आप कोई रिसर्च कर रहे हैं, अगर आप एक सर्जन हैं, अगर आप एक एस्ट्रोलॉजर हैं, आपका काम ऐसा है कि आपको कुछ आपके लिए ज़रूरी है अंदर घुसना, चीज़ों में जानना, तो उसके लिए ये अच्छा है, क्योंकि कर्म भाव का स्वामी, पराक्रम भाव का स्वामी, ख्याति भाव का स्वामी अष्टम भाव को देख रहा है, तो बुरा योग नहीं है, not bad. तो ये बात है। इसके साथ साथ मंगल की दृष्टि जो नवम भाव पर आ रही है, तो दसम भाव के स्वामी की दृष्टि नवम भाव पर, पराक्रम भाव के स्वामी की दृष्टि नवम भाव पर, धन भाव से, धन भाव में बैठकर तो धन आएगा, किससे? पराक्रम से आएगा। ख्याति मिलेगी आपको, किससे? पराक्रम से मिलेगी, और भाग्य भी साथ देगा। अब शुरू के 11 तारीख तक थोड़ा सा चांसेस है कि फीमेल आप कोई आपको ज़्यादा हेल्प कर सकती है, वो आपकी पत्नी हो सकती है, बहन हो सकती है, दोस्त हो सकती है, या आपकी कोई जानकारी वाली महिला हो सकती है, या स्त्री हो सकती है, या लड़की हो सकती है, आपकी बेटी भी हो सकती है, तो कुछ कह नहीं सकते, पर हाँ फीमेल का चांसेस है। ऐसे में माता लक्ष्मी की पूजा अच्छी है, उन स्त्रियों के साथ बिहेवियर बहुत अच्छा रखें, उनके साथ उनकी बातों को थोड़ा सुने, ध्यान दें, उनके जो आइडिया है वो आपके लिए, आपकी सक्सेस के लिए काफ़ी बड़ा रोल प्ले कर सकता है यहाँ पर। इसके बाद अगर हम राहु पर आए, राहु चतुर्थ भाव में माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। आपको अब मन में थोड़ी अशांति रह सकती है, आपको आपकी जो जन्म स्थान से उससे दूर ले जाने की कोशिश करेगा। अगर आप पहले से बाहर हैं तो फिर इसका ज़्यादा नुकसान आपको नहीं होगा, और आपके कार्य क्षेत्र में बदलाव लाने की यहाँ पर राहु कोशिश करेंगे। आ, अगर हम एक दो तीन चार पाँच छः, आपका लाभ बढ़ेगा, लाभ तो बढ़ेगा, पर पराक्रम को थोड़ा कम करने की कोशिश करेंगे, आलस्य थोड़ा कम करने की कोशिश करेंगे, छोटे भाइयों से, पड़ोसियों से, उनसे थोड़ा सा आ, कह सकते हैं कि ओपिनियन डिफरेंस कराने की कोशिश करेंगे, उनसे थोड़ी दूरी लाने की कोशिश यहाँ राहु कर सकते हैं। पर ऐसा नहीं है कि कर ही देंगे, आपके हाथ में बहुत कुछ होता है, सिचुएशन ऐसी बनेंगी, पर अगर आप पॉज लेंगे, अपनी प्रवृत्ति को ध्यान में न लेकर जो सही है वही करेंगे, तो चीज़ें अच्छाई की तरफ जरूर जाएंगी। आपके हाथ में वो शक्ति है कि आप अपना भाग्य खुद लिख सकें। एक्चुअली आप अपना भाग्य ही लिखते हैं, आप ही लिखते हैं। राहु जो है, अगर हम नवम भाव से लें तो अष्टम है, तो पर फिलहाल में चूंकि भाग्य इस भाव में ही है तो उसका बहुत ज़्यादा असर नहीं पड़ेगा, भाग्य फिर भी आपका साथ देता रहेगा, तो इस बात को आप ध्यान रखें।
बाकी राहु के बाद हम आ जाते हैं शुक्र पर। देखिए शुक्र आपके कारक ग्रह हैं, अपने ही अपनी ही राशि में बैठे हुए हैं, तो खास करके 11 तारीख का बहुत अच्छा समय है, उसके बाद भी अच्छा समय है क्योंकि सप्तम के मालिक सूर्य अपने से केंद्र में आकर दसम भाव में आपके लिए ख्याति योग बना रहे हैं, पराक्रम योग बना रहे हैं, एक तरह का आपको ख्याति मिलने का, पोस्ट पोजीशन बढ़ने का योग बना रहे हैं। तो पूरा महीना ही अच्छा है। कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, वो रखना ही होगा। बिना कर्म के, बिना पराक्रम के, बिना सावधानी के आप मन के मन के उसमें चल के तो कभी किसी ने सफलता प्राप्त नहीं की। जिसने मन को जीत लिया है वही सफलता का पहला कदम है। ये तो ज़रूरी है। मन हमारी प्रवृत्तियों को दिखाता है। अगर हम अपनी प्रवृत्तियों के गुलाम हैं तो कभी ना कहीं, कहीं ना कहीं बहुत बुरे फंस ही जाएंगे। ये गीता भी कहती है, पुराण भी कहता है, वेद भी कहता है और ज्योतिष भी यही कहता है। तो ज्योतिष कर्म से अलग नहीं है, ज्योतिष सिर्फ ग्रहों का खेल नहीं है, उसका एक छोटा सा पार्ट ग्रह है। ज्योतिष में कर्म प्रधान है। इसके बाद देखिए सूर्य की बात की, अगर बुध की बात करें तो कुलदीपक योग बनाकर बुध बैठे हुए, अष्टम का स्वामी भी आपके दसम में आ रहा है। कार्य क्षेत्र में कोई बड़ा परिवर्तन आ सकता है, आपका ट्रांसफर हो सकता है, पर ट्रांसफर जहां तक है अच्छी जगह होगा। और अगर आप अगर आपका काम कंसल्टेशन का है, एस्ट्रोलॉजी का है, अकल्ट का है, अगर आप टीचर हैं, प्रोफेसर हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं, इस तरह के हैं जहां आपको राय देनी होती है, लाइफ कोच हैं, तो ऐसे में बहुत अच्छा समय यहाँ से दिखाई पड़ता है, क्योंकि ये एक राजयोग बना हुआ है आपके दसम भाव में। बिजनेस में भी आपकी तरक्की होगी और बिजनेस में आपका फेम भी बढ़ेगा, जो लोगों से जो आपको कोई अच्छा कॉन्ट्रैक्ट भी मिल सकता है। पर जिनके साथ कॉन्ट्रैक्ट होता है, जैसे आपकी पत्नी हुई, आपके पार्टनर हुए, बिजनेस में आपके पार्टनर हुए, उसमें थोड़ा मिसअंडरस्टैंडिंग यहाँ पर हो सकती है। उस चीज़ का विशेष ध्यान हमको रखना है। तो एक तरह से हमने सारे ग्रहों को देखा, उनकी सारी दृष्टियों को देखा, उससे क्या हो सकता है उसकी हमने बातें की। तो मुझे आशा है, विश्वास है कि आपको अच्छा लगा होगा और पसंद आया होगा। हम बहुत डिटेल में जा सकते हैं, हर एक नक्षत्र में, उसकी डायटी में, उसके पदों में जा सकते हैं, घंटों इस वीडियो को बढ़ाया जा सकता है, तब भी ये स्पेशली बढ़ाना नहीं होगा, तब भी एक लॉजिकल बढ़ाना होगा जो ज्योतिष को समझ पा रहे हैं कि यहाँ पर गहराई बहुत है। फिर भी मैंने कोशिश करने की कोशिश की एक रीजनेबल टाइम में। हम एक ही आ, पोजीशन को फिर अलग-अलग चीज़ों से देख सकते हैं, जैसे कि गुरु शनि आपके बड़े भाई की कुंडली से दूसरे भाव में आ रहे हैं, तो अगर आपके कोई बड़े भाई हैं तो उनका धन लाभ होने वाला है। अगर हम पिता की कुंडली देखें तो 11 तारीख तक उनका कोई, उनकी बहुत लंबी यात्रा हो सकती है, उनको कोई स्त्री हेल्प कर सकती है और उनको आ, उनकी वाणी में थोड़ी कड़वाहट रह सकती है। माता की बात करें तो माता पिता के बीच थोड़ा सा टेंशन रह सकती है, तो आप उसका ध्यान रखें, प्रेम बनाए रखें अपने बीच और अपनों के बीच, ये बहुत ज़रूरी है। इसी के साथ मैं ये वीडियो समाप्त करूंगा। आशा करूंगा आपको पसंद आया हो, अच्छा लगा हो। अपने सुझाव हैं तो ज़रूर दीजिएगा।
घंटी वाला बटन दबाना मत भूलिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ताकि दूसरे लोग भी देख पाएँ। आपका जो सहयोग है वो बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत ज़रूरी है। इसलिए मैंने इंस्टाग्राम का अपना लिंक दिया है, ट्विटर का लिंक दिया है, फेसबुक का लिंक दिया है। प्लीज़ फॉलो, प्लीज़ लाइक और इसी के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।